जब हो खाना कुछ अच्छा तो बनाइए फटाफट से पनीर दो प्याजा और आटे का नान पराठा। मेरे कहने पर एक बार पनीर दो प्याजा और नान पराठा बना करके देखिए, उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे।
हाय गाइस चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
पनीर दो प्याजा बनाने से पहले सबसे पहले हमें डो लगा करके तैयार करके रख लेना है और इसके लिए मैंने यहाँ पर दो कप आटा ले लिया है गेहूँ का, जो नॉर्मल आप रोटी के लिए यूज करते हो आटा, वही मैंने लिया है। चार से पाँच चम्मच मैंने इसमें सूजी डाल दिया है और कप से नापे तो ये वन फोर्थ कप के जितना होगा। सूजी डाल दिया है, उसके बाद मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद एक चम्मच अजवाइन हाथों से मसल करके डाल देंगे और तीन चम्मच मैंने इसमें शुद्ध घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो बटर या तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पर बेकिंग पाउडर डालना है। बेकिंग सोडा हमें नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर डालना है। तो ये भी एक चम्मच के जितना मैंने डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से हाथों से रब करते हुए मिला लिया है अच्छे से। उसके बाद आधा कप मैंने बारीक कटा हुआ धनिया डाल दिया है। डंठल सहित मैंने धनिया को काट कर लिया था, वो डाल दिया है और उसे भी मिला लिया है। अब डो को गूँथने के लिए मैंने दूध और दही का इस्तेमाल किया है। तीन चम्मच दही इस्तेमाल किया है और एक कप मैंने इसको लगाने के लिए दूध का इस्तेमाल किया है। रूम टेम्परेचर पर मैंने दूध और दही दोनों को लिया है और थोड़ा थोड़ा डालते हुए इस तरीके से दूध को हमें एकदम ढीला सा डो लगा करके तैयार कर लेना है। डो लग गया है, पूरा मेरा एक कप दूध लग गया है डो को लगाने में और दो तीन चम्मच मुझे पानी भी लगा है। तो डो मेरा तैयार हो चुका है। अब इसे कवर करके हम रख देंगे ताकि डो जो है फर्मेंट हो जाए थोड़ा सा और सेट भी हो जाए। अब पनीर दो प्याजा बना लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पर तीन चार प्याज को इस तरीके से खोल लिया है और उसके अंदर वाला भाग मैंने बारीक काट करके ले लिया है। तो इसे हमें बटर में भूनना है। तो एक बड़ा चम्मच मैंने बटर डाल दिया था और दो हरी मिर्च, एक लाल मिर्च और तीन चार प्याज को इस तरीके से काट लिया था और एक टमाटर को मैंने चार टुकड़ों में काट करके हल्का सा कच्चापन निकल जाए भून लिया है। तो प्याज, टमाटर ये सब मेरा भून गया है। तो उसी कढ़ाई में थोड़ा सा बटर डाल करके पनीर को मैंने नमक थोड़ा सा और लाल मिर्च पाउडर डाल करके भून लिया है। वापस से उसी कढ़ाई को मैंने ले लिया है और एक बड़ा कलछुल मैंने डाल दिया है इसमें सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो गया है तो इसमें खड़े मसाले मैंने कूट करके डाल दिए। एक तेज़पत्ता, हरी इलायची एक, तीन से चार लौंग खड़े और चार दाने काली मिर्च के और आधा छोटा चम्मच सौंफ। इन सभी को एक साथ मैंने कूट लिया था और डाल दिया है। तो तेल में हल्का सा भून लेने के बाद बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दिया है एक चम्मच। और पहले मैंने जो चार पाँच प्याज का ऊपर वाला भाग लिया था, उसी का अंदर वाला भाग बारीक काट करके लिया है, उसे भी डाल दिया है और हल्का सुनहरा होने तक भून लेना है। प्याज को भूनते वक्त ही मैंने नमक डाल दिया था एक चम्मच, उसके बाद मैंने दो टमाटर का प्यूरी बना करके रखा था, वो भी डाल दिया है। टमाटर का प्यूरी डालने के बाद इसमें कुछ सूखे मसाले डाल दिए हैं, जैसे कि एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके डाल दिया है और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और उसके बाद अच्छे से मसालों को पहले मैंने भून लिया है। अब यहाँ पर मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच घर की ताज़ी मलाई ले लिया है और एक शिमला मिर्च बारीक काट करके लिया है और धनिया के थोड़े से मैंने डंठल भी बारीक काट करके लिए हैं, इससे सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो इन सभी को मसालों में डाल करके हमें अच्छे से पहले भून लेना है। मसालों से जब तक अच्छे से खुशबू नहीं आने लगती है, यानी जब तक कि मसालों से ऑयल सेपरेट नहीं होने लगता है, तब तक हमें मसालों को अच्छे से भून लेना है। उसके बाद जब मसाले अच्छे से भून गए हैं तो मैंने पनीर डाल दिया है जो भून करके रखा था और जो प्याज और एक टमाटर, दो हरी मिर्च, एक सूखी लाल मिर्च, ये सब भून करके रखा था, वो भी साथ के साथ डाल देंगे। डाल करके दो मिनट अच्छे से मसालों के साथ पका लिया है इन सभी चीज़ों को। उसके बाद मैंने हाफ़ कप पानी डाल दिया है गरम। गरम पानी डाल करके इसका ढक्कन लगा करके इसे पाँच मिनट पका लिया है और ये लीजिए पनीर दो प्याजा बन करके तैयार है। तो इसे साइड में रखते हैं। अब हम फटाफट से पराठा नान बना लेते हैं। पहले एक बार डो को मैंने अच्छे से नीड कर लिया है, यानी मसल लिया है और एक पेड़े जितना लोई तोड़ लिया है बड़ा सा। उसके बाद सूखा आटा डस्ट करते हुए टेढ़ा मेढ़ा जैसे भी हो सके वैसे बेल करके इसको तैयार कर लेना है। उसके बाद हमें इस पे एक चम्मच के जितना ऑयल या बटर जो भी आप लगाना चाहो वो लगा दीजिए और सूखा आटा डस्ट कर लीजिए, उसके ऊपर से मिला दीजिए अच्छे से, सारे रोटी पर लगा दीजिए। और जैसे देखिए हम लोग पंखा बनाते थे बचपन में ना, उसी तरीके से इसे मोड़ मोड़ करके पंखे जैसा बना लेना है। इस तरीके से एक के ऊपर एक फोल्ड करते जाएँगे और अच्छे से दबाते जाएँगे हल्के हाथों से। और ये लीजिए पंखा वाली डंडी बन करके हमारी तैयार हो गई है। ये हवा हवा देने के लिए नहीं है, इससे हवा नहीं लगेगा। दोस्तों, ये लच्छेदार यानी परत वाली हमें पराठा नान बना करके तैयार करना है। तो इस तरीके से फोल्ड कर दिया है नीचे ले आ करके। उसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए बेलन से हमें बेल करके रोटी के जितना तैयार कर लेना है और ऊपर से मैंने डाल दिया है हरा धनिया कुछ। आप चाहे तो इसके ऊपर से सौंफ भी डाल सकते हैं या तिल डाल दीजिए या फिर कलौंजी डाल दीजिए, जो आपकी इच्छा हो वो मर्ज़ी इसके ऊपर से लगा दीजिए। मैंने इसके ऊपर से सिर्फ बारीक कटा हुआ धनिया और बारीक कटा हुआ लहसुन लगा करके बेलन से हल्का सा प्रेस करके रोटी जितना बना लिया है, उसी तरीके से देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा भी बना लिया है। और ये लीजिए दूसरा पंखा भी <laughs> हमारा बन करके तैयार हो गया। फिर हल्का सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और हल्के हाथों से इसे बेल करके हम तैयार कर लेंगे। और ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और बारीक कटा हुआ लहसुन डाल करके थोड़ा सा हल्के हाथों से ऊपर से बेलन से हमें दबा देना है ताकि धनिया और लहसुन चिपक जाए पराठे नान में। और देखिए तवे पर पहला वाला मैंने हल्का सा तेल लगा करके डाल दिया था और दोनों साइड तेल लगा करके इसे उलट पलट के क्रिस्पी होने तक हमें तो पौने से दबाते हुए दोनों साइड मैंने तेल लगा करके क्रिस्पी होने तक इसे पका लिया है। और ये लीजिए पराठा नान एक मेरा बन करके तैयार है। उसी तरीके से दूसरा भी तेल लगा करके दोनों साइड हम सेक लेंगे अच्छे से। और इसको सेकने के लिए दोस्तों आप चाहे तो बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर में ये और भी अच्छा लगता है। इसी तरीके से सभी पराठे नान को हम बना करके सेक करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए चार पांच मैंने बना लिया है। और इसे हल्का सा इस तरीके से हाथों से हम चूर चूर कर देंगे। इस तरीके से हाथों से चूर चूर करने पर यानी दबा करके जब मोड़ देंगे तो इसके सारे लेयर खुल जाते हैं अच्छे से और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा बटर भी बाद में लगा दिया था और भी टेस्टी लग रहा था खाने में। तो लीजिए फटाफट से थाली में हम पनीर दो प्याजा परोस लेते हैं और प्याज के लच्छों को मैंने थोड़ा सा सिरका और लाल मिर्च पाउडर, काला नमक डाल करके मैरिनेट कर लिया था। तो प्याज भी रख दिया है और एक हरी मिर्च साथ में रख दिया है। और ये लीजिए लच्छा पराठा नान भी रख देंगे और इसके ऊपर से बटर डाल दिया है। गर्मा गर्म पनीर दो प्याजा और पराठा नान बन कर के तैयार है लच्छेदार। लीजिए दोस्तों थाली लग कर के तैयार है। आप चाहे तो पराठे के ऊपर खूब सारा बटर लगा सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो दोस्तों एक बार मेरे कहने पर पनीर दो प्याजा और आटे से बनने वाला लच्छा पराठा नान बना करके देखिए, आप खाते ही रह जाओगे, प्लेट भर भर के खाएगा लोग। मिलते हैं फिर दोस्तों एक नई रेसिपी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपने शशि को दीजिए इजाज़त। बाय बाय दोस्तों।